हमने अभी ये नया फेशन स्टोर होला है माई नया फेशन स्टोर शेहर के बीचों बीच सभी नय कलेक्शन के साथ लेडीज बैक्स, एस्पेललो, लोकस, एनिग्मा, ट्रॉली बैक्स, वोलो कलब यूएसे, वेंटेक्स, जर्मणी फुटवेर, ओन मैनुफेक्शर, न्यू अलायवल लेटक्स कलेक्शन, रेडीज शूस, हैंड बैक्स, सेंडल, मेंच शूस, एंड स्लिपर, 100% क्लाइन सेटिस्फेक्शन तो आज ही आईए माई नया फेशन स्टोर महिस्लामुद्दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइन्स मुम्रा के समराट नगर के रहने वाले मनोज गुपता का ATM काड उनके जेब में ही रखा रहा और बैंक एकाउंट से पैसा गायब हो गया वो भी हजार दो हजार नहीं बलके अठावन हजार रुपे एकाउंट से गायब हैं मनोज का एकाउंट मुम्रा मार्केट इस्थित किनरा बैंक में है और उनके एकाउंट में कुल रकम साथ हजार एक सो अलतीस रुपे थे दो जन्वरी को शाम के वक्त रोष्णी बिल्डिंग के पास से डी सीवी बैंक के एटियम से पंदरह सो रुपे मनोज ने निकाला और अपने घर चले गए तीन जन्वरी को इनके मोबाइल पर दस दस हजार रुपे दो बार निकाले जाने के मैसे जाए रविवार का दिन होने की वजह से बैंक बंद था इसलिए मनोज गुप्ता ने कस्टमर केर से संपर किया और अपना एटियम कार्ट बंद करवा दिया मगर तब तक इनके एकाउंट से सारे पैसे निकाल लिये गए थे चार जनवरी को जब बैंक खुला और मनोज बैंक पहुचे तो पता चला कि दो जनवरी को ही बीस हजार रुपे यानि कि दस-दस हजार रुपे करके दो बार निकाल लिया गया था जिसका मैसेज मनोज गुप्ता के मोबाइल पर नहीं आया यानि कि दो जनवरी को भी मनोज गुप्ता जब पंद्रा सो रुपे निकाल कर अपने घर गए उसके बाद उनके अकाउंट से दस-दस हजार रुपे दो बार यानि कि बीस हजार रुपे निकाला गया और तीन जनवरी को भी दस-दस हजार रुपे करके बीस हजार रुप जो दद दस हजार रुपाय इनके मोबाइल पर नहीं आया था। इतना एमांट निकालने के बाद मनोज गुपता के एकाउंट में 10,638 रुपे होने चाहिए थे मगर उनके एकाउंट में सिर्फ 461 रुपया ही बचा है यानि कि 10,177 रुपे भी इनके एकाउंट से निकाल लिया गया है यानि कि मनोज गुपता के एकाउंट से टोटल 58,000 रुपे की धोखा जड़ी हुई है मनोज गुपता ने इसकी अरजी दे कर पुलिस में भी शिकायत की है और लिखित में बैंक में भी इसकी शिकायत की है मनोज गुपता ने बताया कि ना ही उन्होंने ATM के संबंधित किसी को कुछ जानकारी ती और ना ही किसी को ATM दिया है इनका ATM इनके जेब में ही रहा और बैंक एकाउंट से 58,000 रुपे गायव हो गये मनोज गुपता क्या हुआ था ऐसे आपका पैसा काई दो तारीकों गया अपना डिस्वी वाइंक में वहां से मां पंद्रा सो रुपे अपना निकाला अपने पर्सनल काम के लिए फिर दो तारीकों डिस्वी एटियम से रोशनी बिल्डिंग के पास वहां पे गया पंद्र मेरे काउंट से पैसा ट्रांसफर हो रहा है दर दस अजार रुपया करके दो बार तो मैं बहुत घबरा गया घबरा के गया में तो बैंक बंद्था संड़े के दिन वहां पे गया तो वाचमाइन से मैं कस्टमर के नम्मर लिया और फोन करके सर्विस सरबंद करवा दिया मै कस्टमर के अर्थ से तो फिर सो मौहर की दिन बैंक खुला तो मैं गया बैंक वाले को अपना सब पोजिशन बताया कि ऐसा ऐसा मेरे साथ हो रहा है तो बैंक वाला चेक्ञा तो देखा तो दो तारिक से ही पैसा कट रहा है दो तारिक को रात को ही दो दस जार करके दो बार कि निकल गया था मुझे पता नहीं चला मैसेज भी नहीं आया और फिर तीन तारिक का मैसेज आया वेर को दो फिर तीन तारिक को ही शाड़े आठ हजार का भी एक मैसेज आया उसमें से टोटल मेरा एमाउंट पंदरा सो निकालने के बाद उनसाथ हजार एक सो अनती सुपिया बचा था उनसाथ हजार एक सो अनती सुपिया बचा और उसमें से लोग राट करके मेरा पैसा निकाले मेरे एकाउंट में 461 रुपिया खाली नील बाइलेंस दिखा रहा और पैसे का मेरे को मैसेज नहीं आया नाहीं बता है अब ही लगवाग दस अजार रुपिया रहा होगा लेकिन उसका मैसेज नहीं मेरे को आया नहीं पता चला अभी फिलाल कितना है अब ही फिलाल मेरे एकाउंट में 461 रुपिया 62 पैसा है कुछ शिकायत में के ना बैंग में गया शिकायत किया मैंने उन्हों नों ने फार्म यूंगे सब्कैया बेंस बडम आप ये सब जमा कर वाया अब है तो अब ही सब्कों को से कोई कुछ भी नहीं आया था एटियम कार्ड मेरे पास पड़ा आया सब पैसा मेरा निकल गया बहुत तकलिक में हुआ कि इस बैंक कहां पर केंडरा मार्केट मुम्रा बाजी मार्केट कदम हाल के पास केंडरा बैंक है जिसमें मेरा एकाउंड है झाल अ झाल जैंक हम पर को है । कि यह लूख इसको जाजे बहुत थैंक ह्ट रीट रीटाट ये तक और सकतंवेत प्ज़